सब्सक्राइब कीजिए Hindi Bolegi चैनल को और दबा दीजिए इस घंटे को मज़ेदार और ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
सबसे पहले चीनी मिट्टी की कच्ची सामग्री को एक चक्की में डालकर चूर्ण जैसा पाउडर बनाया जाता है। फिर इस चीनी मिट्टी के पाउडर को क्वार्ट्ज खनिज, फेल्सपार खनिज और पानी के साथ एक मिक्सर में 15 घंटे के लिए मिक्स किया जाता है। उसके बाद इस चिकनी मिट्टी की स्लरी को मोल्डिंग ट्यूब्स में भेजा जाता है ताकि इनसे मिट्टी के लंबे लंबे लॉक्स बन जाएं और फिर इन लंबे लंबे लॉक्स को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ा जाता है ताकि इनसे सिंगल सिंगल कप के मोल्ड बन सकें और फिर उनसे सिंगल सिंगल कप बनाए जा सकें। जब ये कप सूख जाते हैं तो इनको मोल्ड से बाहर निकाल लिया जाता है और फिर इन पर हैंडल लगाए जाते हैं। हैंडल लगाने से पहले हैंडल पर चिकनी मिट्टी लगाई जाती है ताकि वो हैंडल को कप पर गोंद की तरह जोड़ सके। हैंडल लगाने की ये प्रक्रिया आप वीडियो में देख सकते हैं कि ये लेडी कैसे चिकनी मिट्टी लगाकर फिर हैंडल लगा रही है। फिर एक टेक्नीशियन बड़ी सूझबूझ के साथ कप के हैंडल से एक्स्ट्रा सामग्री हटाकर उसके खुरदरेपन को दूर करता है और उसके सरफेस को चिकना बना देता है। उसके बाद कपों पर चिकना रंग चढ़ाने की बारी आती है। इन सभी कपों को चमकीले रोगन में डुबो दिया जाता है ताकि इन पर अच्छे से चिकना रंग चढ़ जाए। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि कपों पर कैसे रंग चढ़ाया जा रहा है। और उसके बाद इन सभी कपों को कम से कम 12 घंटे के लिए एक तरफ रख दिया जाता है ताकि वो अच्छी तरह से सूख जाएं। फिर इस सूखे हुए रंग को इन कपों पर परमानेंट रखने के लिए इनको ओवन से पास करना पड़ता है। इस ओवन का तापमान 2200 डिग्री फ़ारेनहाइट रखा जाता है। ओवन से निकलने के बाद हमारे कप एकदम से तैयार हैं और इनको पॉली बैग में डालकर डब्बे में पैक कर दिया जाता है और दुनिया के कोने-कोने में जहां पर ज़रूरत होती है इनको भेज दिया जाता है। उम्मीद है ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। कृपया करके इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।